हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए बहुत ही यूजफुल टिप्स लेके आई हूँ। टिप्स छोटी हैं लेकिन बहुत ही काम की हैं। तो आज की टिप्स हमारी करेले की सब्ज़ी को लेकर है। अक्सर हमारे घर में बच्चे करेले की सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करते हैं क्योंकि करेले थोड़े कड़वे होते हैं। लेकिन आज मैं आपको दो ऐसी टिप्स बताऊंगी जिससे आपके करेले बिल्कुल भी कड़वे नहीं होंगे और जो बच्चे करेले की सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करते हैं वो भी करेले की सब्ज़ी खाना सीख जाएंगे। तो सबसे पहले तो हमको करेले इस तरह से थोड़े-थोड़े ऊपर से छील लेने हैं। तो देखिए मैंने सारे करेले छील लिए हैं। अब हम कचरे को एक साइड में हटा देंगे और करेले को हम इस तरीके से लंबा-लंबा कट करेंगे। और देखिए अगर आपके करेले एकदम ताज़ा हैं और बिल्कुल कच्चे हैं तो आपको बीज निकालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये करेले थोड़े पके हुए हैं तो मैं इनके बीज निकाल रही हूँ। तो इस तरह से आपको बीज निकाल लेने हैं। और इसी तरह से देखिए अब हम इनमें एक चीरा और लगाएंगे और एक कट बीच में लगाएंगे। तो मैं लंबे लंबे कट कर रही हूँ। इस तरह से सारे करेले कट करके मैं अच्छे से पानी में इनको धो लूँगी। तो देखिए मैंने सारे करेले कट कर लिए हैं और अच्छे से पानी से मैंने इनको धो लिया है। अब मैं आपको दो तरीके से सब्जी बनाना बताऊंगी। तो मैं आधे करेले एक बार उबालने के लिए रख रही हूँ। तो ये लीजिए आधे करेले मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब हम चार से पाँच हरी मिर्ची डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे और अब इनको हम गैस पर गलाने के लिए रख देंगे। तो देखिए करेले हमारे गल चुके हैं। अब एक बार हम चेक कर लेंगे। तो ये एकदम परफेक्ट है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इनको हम निकाल लेंगे। और अब हम इनको तो ठंडा होने के लिए रख देंगे और जब तक हम दूसरी चीज़ें तैयार करेंगे। अब आपको वीडियो ध्यान से देखनी है कि करेले की सब्जी में आपको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो देखिए सबसे पहले तो आपको सौंफ लेनी है और इसको पानी में भिगोकर रख देना है। एक मैंने बड़ा साइज़ की प्याज ली है। अब इसको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो देखिए ये मैंने प्याज कट कर ली है। अब इसके बाद चार से पाँच मैंने कटी हुई हरी मिर्ची ली है जिनको मैंने थोड़े बड़े साइज़ में कट किया है। एक मैंने कटा हुआ टमाटर लिया है और एक मैंने कटा हुआ नींबू लिया है। इसके बाद जो सौंफ हमने भिगो कर रखी है हम इसका पानी निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स करेले की सब्जी में ये चीज़ें बहुत ही ज़रूरी हैं जो आप इस वीडियो में देख रहे हो।
तो आप देख सकते हो, एक मैंने कटा हुआ नींबू, चार से पाँच हरी मिर्ची, एक टमाटर, सौंफ, एक बड़ा साइज़ की प्याज। तो करेले भी हमारे ठंडे हो चुके हैं, अब हम इनको निचोड़ेंगे। अब मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहूँगी, अगर आपके हाथों में मिर्ची चढ़ती हैं तो आप इनको कोई कपड़े से निचोड़ सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्ची डाली थी। और अगर आपके हाथ में मिर्ची नहीं चढ़ती हैं तो आप वैसे भी निचोड़ सकते हो। जैसे किसी किसी के हाथ में मिर्ची ज़्यादा चढ़ती हैं तो आप हरी मिर्च एक साइड में निकाल दें और किसी कपड़े से निचोड़ लें। तो ये मैंने निचोड़ लिए हैं, अब चलते हैं हम गैस पर। तो अब आपको ध्यान देना है, देखिए मैंने तेल गरम कर लिया है। सबसे पहले डालेंगे हम इसमें सौंफ और अब डालेंगे हम इसमें कटी हुई प्याज और इनको हम थोड़ा सा भून लेंगे। ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा सा भूनना है। और अब डालेंगे हम कटी हुई हरी मिर्ची। हरी मिर्ची और प्याज आपको साथ में नहीं डालनी है, नहीं तो आपकी हरी मिर्ची ज़्यादा जल जाएँगी और प्याज कच्ची रह जाएगी। इसके बाद अब डालेंगे हम कटा हुआ टमाटर और अब हम इसको अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, लाल मिर्ची और थोड़ी सी हम हल्दी डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे और इसके बाद डालेंगे हम करेले, जो हमने करेले उबाल कर निचोड़ के रखे हुए हैं वो डाल देंगे। और अब हम इनको अच्छे से भूनेंगे। जब तक हमारे करेले हल्के हल्के ब्राउन नहीं हो जाते, जब तक हम इनको भूनते रहेंगे। और एकदम धीमी गैस पे आपको ये जब तक भूनने हैं, जब तक अच्छे से तेल ना छोड़ दें। अब आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी, करेले की सब्ज़ी में आपको जीरा और लहसुन का इस्तेमाल नहीं करना है। मैं अपना तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आप कोई अलग तरीके से बनाते हो तो आप मेरे साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि हर किसी का तरीका अलग होता है। तो ये लीजिए, सब्ज़ी बनके हमारी रेडी हो गई है। आप देख सकते हो अच्छे से तेल छोड़ दिया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और थोड़ी देर इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद में अब इसमें हम डालेंगे आधा नींबू का रस। मैं आधा नींबू का रस डाल रही हूँ क्योंकि सब्ज़ी मैंने थोड़ी बनाई है और नींबू का रस इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये लीजिए, अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये आप देख सकते हो एकदम परफेक्ट सब्जी बनके हमारी तैयार हो गई है। आप इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाकर देखें, बिल्कुल भी कड़वे नहीं होंगे और आपके बच्चे बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे। तो चलिए अब मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ। अब मैं इनको केरी के साथ में बनाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने दो तीन केरी ली हैं, यानी कि मैंने पाव भर केरी ली है और इनको मैंने काट लिया है।
और ये मैंने आधे करेले बचा के रखे हुए थे। तो अब देखिए एक पतीली में मैं केरी गलाने के लिए रख दूँगी और केरी में मैं डाल रही हूँ सौंफ। सौंफ डाल रही हूँ और इसमें मेथी डाल रही हूँ। जहाँ पर केरी की बात आती है तो मेथी सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। और थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे हल्दी और अब इनको हम गलाने के लिए गैस पर रख देंगे। आपको करेले और केरी साथ में नहीं गलाने हैं। अब एक पतीली में मैं करेले रख देती हूँ। तो करेले में हम थोड़ा सा नमक डालेंगे। केरी में हमने नमक नहीं डाला है और करेले में हम हल्दी भी नहीं डालेंगे। तो यहाँ पर केरी हमारी गल चुकी है, आप देख सकते हो। ये देखिए, केरी आपको थोड़ी ज़्यादा ही गलानी है। इनको हम एक एक करके निकाल लेंगे। इसके बाद देखिए हम इस पानी को छानेंगे ताकि मेथी और सौंफ हमारी निकल जाएगी। तो मैंने इस तरीके से मेथी और सौंफ को इस चालनी में निकाल लिया है और ये हमारे करेले भी गल चुके हैं। तो इनको भी हम पानी से निकाल के ठंडा कर लेते हैं। तो देखिए करेले हमारे ठंडे हो गए हैं, अब मैं इनको निचोड़ लेती हूँ। तो आपने देखा इनमें हमने हरी मिर्ची नहीं डाली थी और पहले जो मैंने उबाले थे उनमें मैंने हरी मिर्ची डाली थी। तो ये मैंने निचोड़ लिए हैं। अब इसके बाद हम चलते हैं गैस पर। यहाँ पर ये हमारी केरी है और ये जो हमने मेथी और सौंफ को केरी के साथ में उबाल कर रखा हुआ है। तो देखिए मैंने कढ़ाई में तेल लिया है। यहाँ पर मैंने लोहे की कढ़ाई का यूज़ किया है। सबसे पहले हम इसमें थोड़ी सी राई डालेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे सौंफ और मेथी। हम इस सब्जी में प्याज, हरी मिर्ची, टमाटर का यूज़ नहीं करेंगे। और लोहे की कढ़ाई में ये बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त टेस्टी बनके तैयार हो गई। ये एकदम ऐसे चटनी जैसी बन जाएगी। तो सौंफ और मेथी को थोड़ा सा भूनेंगे और अब हम डाल देंगे करेले। इनको भी हम अच्छे से भून लेंगे। करेले हमको ज़्यादा भूनने हैं, एकदम थोड़े थोड़े ब्राउन होने तक, ताकि जो इनका कड़वाहट है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, इसलिए हमको अच्छे से करेले भूनने हैं। अब इसके बाद हम डाल देंगे केरी। और यहाँ पे भी मैं आपको बताना चाहूँगी, इस सब्जी में भी आपको लहसुन और जीरे का इस्तेमाल नहीं करना है, ना ही कोई गरम मसाला डालना है जैसे हम नॉर्मल सब्जी में डालते हैं। इसमें हमने डाल दी थोड़ी सी हल्दी, स्वाद अनुसार नमक और लाल मिर्ची।
केरी की सब्ज़ी में सौंफ, मेथी और आप काला जीरी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर काला जीरी नहीं डाल रही हूँ। बिल्कुल जो चीज़ें हम अचार में डालते हैं सेम उसी तरीके से ये सब्ज़ी बनाई जाती है। और ये सब्ज़ी मतलब पंद्रह दिन तक भी ख़राब नहीं होती है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ यहाँ पर पिसी हुई चीनी। ये आपको ज़रूर डालनी है, इससे इसका जो टेस्ट है दुगना हो जाता है। तो आप पिसी हुई चीनी या फिर गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर अभी गर्मी है तो मेरे पास गुड़ नहीं है, तो मैं यहाँ पर चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो बस ये सब्ज़ी हमारी रेडी हो गई है। अब हम इसको भी प्लेट में निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हो, देखते ही मुंह में पानी आ रहा होगा। मैं आपको इसका टेस्ट तो नहीं करवा सकती हूँ, लेकिन देखने में आपको इसका टेस्ट है जो पता चल रहा होगा। तो प्लीज़ आप मेरे कहने से एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त टेस्टी बनके तैयार होगी। और अगर आप इसको फ्रीज में रखते हैं तो पंद्रह दिन तक यूज कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती हैं। और दोनों तरीके से आपकी सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होंगी। आपके बच्चे बिल्कुल भी करेले पसंद नहीं करते हैं तो वो भी करेले खाना सीख जाएंगे। तो अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you.